व्यायाम करते समय आप एक स्प्रिंग के प्रत्येक सिरों पर 150 न्यूटन का बल अंदर की ओर लगाते हैं। जैसे कि कई बार जिम लोगों में आप बच्चे लोग गए होंगे ना जिम, तो ऐसे स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग को उसको खींचते हैं, दबाते हैं, तो ऐसे व्यायाम कर रहा है कोई व्यक्ति, उसने 150 न्यूटन का कुल बाह्य बल इधर से और इधर से लगाया है आपका। अब इससे जिससे कि स्प्रिंग की लंबाई में 20 सेंटीमीटर की कमी हो जाती है, यानी कि स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ, प्राकृतिक लंबाई में जो कमी हो रही है, जिसे हम ज्यादातर एक्स लिखते हैं, वो है 20 सेंटीमीटर। अब बच्चों ऐसा है 20 सेंटीमीटर को कन्वर्ट करना पड़ेगा मीटर में, तो क्या ये आपका देखो 20 बटे सौ कर दो तो ये हो जाएगा आपका एक बटे पांच, पॉइंट टू भी लिख सकते थे, बात वही है। अब स्प्रिंग में कितना बल आया, तो देखिएगा कि जब आप इस स्प्रिंग को पकड़ के रोके तो आप 150 न्यूटन का तो बल इधर लगा रहे हैं, ठीक है, इस सिरे की बात कर रहा हूं मैं, अभी इतने सिरे की बात करूं, इस पॉइंट की बात करूं, तो इस पॉइंट पे क्या बल लग रहा है, 150 न्यूटन का ये इधर की तरफ, लेकिन स्प्रिंग भी तो इस पॉइंट पे इधर की तरफ बल लगा, बल लगा रहा होगा जो कि के एक्स के बराबर होता है। हमें पता है ना स्प्रिंग फोर्स बराबर क्या होता है, F is equal to K X, where K is the spring constant, spring नियतांक कहते हैं, एक्स जो है स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ में चेंज यानी कि प्राकृतिक लंबाई में परिवर्तन के बराबर होता है। तो ये इतना फोर्स लग रहा है, तो 150 न्यूटन का ये 150 न्यूटन इतना हो गया बच्चों, ये के एक्स के बराबर होगा। अब के हमें निकालना है, एक्स की वैल्यू वन बाई फाइव है, तो आपका ये हो गया 150 and K is equal to 150 into five, तो ये आपका हो गया 750, साढ़े सात सौ न्यूटन। अब क्या यूनिट बनेगी, पर मीटर, ठीक है। तो आपका स्प्रिंग कांस्टेंट आ गया, बहुत सिंपल और basic question on the spring constant. अब नए प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।